गैस ऑब्जेक्ट-oriented programming को खतम करने के बाद अब हम लोग करेंगे ऑब्जेक्ट-oriented programming की एक mini project का एक mini project कुछ भी कह लीजे mini project में हम बनाएंगे library management system यानि कि एक online library एक online library manager भी आप इसको बोल सकते मैं आप पर एक काम करता हूं लिखता हूं mini project 1 और mini project 1 जो है हमारा object-oriented programming पर होगा आप लोग करना किया है आप लोग को एक library class बनानी है एक library class बनानी मैं आप लिख देता हूं create a library class library class और आपको करना किया है library class अरे ये क्या हो गया तो आपको एक method define करना है फिर उसके बाद अगर कोई इंसान donate करना जाता है book library के अंदर तो एक add book नाम का function आपको बनाना है तो उससे क्या होगा कि एक book add हो जाएगी उस library के अंदर उसके बाद return आपको किसी customer को return करनी है book या किसी इंसान को book return करनी है तो वो क्या करेगा return करते है return book एक function जो है वो run होगा तो मैंने आप लोग को यहाँ पर चार function के बाले में बताया एक तो था display book और इसके बाद जो मैंने आप लोग को बताया है वो था land book और इसके बाद add book और उसके बाद यहां पर return book तो यहां पर मैं एक काम करता हूँ इसको comment out कल दे था हूँ कि पाईचाम मेरा confused हो गया इसने आपर indentation दे दिया एक तो पाईचाम भाईया confused ना हो आप यह मैं सिर्फ comment लिख रहा हूँ तो मुझे kindly लिखने थे comment यह क्या हो गया यहां ठीक है दो बार हो गया comment out कोई बात नी तो हुआ क्या है कि मैंने आप लोग को एक library class बनाने के लिए बोला अब यहां पर आप लोग सुनों इसका purpose क्या है ऐसा हो सकता है कि मालनो मैं एक इनसान हूँ मैं इसी class कर इस्तिमाल करके library बनाऊंगा मालू मैंने अपनी library का नाम रख दिया Harry library मैंने मालू मैंने यह रख दिया और मैं is equal to करके library बना दूँगा और मैं इसको input दूँगा यानि कि जो constructor होगा इसके अंदर वो लेगा list of books तो यह जो है problem statement का part है मैं जो बता रहा हूँ list of books जो भी list of books है मेरे पास उनकी list रहेगी और उसके बाद जो दूसरा लेगा वो library का नाम रहेगा library name तो मैं अपनी library का नाम दूँगा Harry library और मैं जो कुछ भी कर सकता हूँ तो यह मैं आपके ओपर छोड़ता हूँ आप इसको किस तरह handle करते हैं लेकिन जो constructor मैं बनवा रहा हूँ वो आपको बनाना है इसी तरह से आप लोग को ये चार method must have defined करें इसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं एक dictionary ले सकते हैं अब आप जो कर सकते हैं यानि कि जो आपकी मर्जी रहेगी वो मैं आपकर नीचे लिख रहा हूँ तो आप जो कर सकते हैं वो है dictionary ये dictionary आप लोग maintain करेंगे और dictionary maintain करेंगे कि किस इंसान ने कौन सी बुक ले रखी है तो अगर कोई इंसान मान लो land करना चाहता है बुक और वो बुक available नहीं है तो आप बता दें कि ये बुक किस के पास है तो who owns the book if not present in the library ठीक है अगर कोई बुक लाइबरी मनी है तो वो बता दें कि कौन उस बुक को ओन करता है कौन अभी बुक लेके बैठा हुआ है इसके बाद आप लोग ये dictionary में क्या करेंगे की value pairs के रहेंगे की रहेंगी books value क्या रहेंगा की रहेंगी books value रहेंगी आपकी name of person अब हम याव रेजियूम करेंगे कि आप जो नाम है person का वो exact same है एक तरह से आप username कह सकते है इसको एक customer का username same रहेंगा जब आप add करेंगे book तब क्यों किसने दी है book तो हम एक तरह से आपर एक चीज़ assume करेंगे कि कोई भी system को abuse नहीं करेंगा च्योंकि सबसे बड़ी चीज़ जो होती है कोई आप system मनाते तो इसको abuse कर सकते है लोग run करते जाए function वो जब तो हम यह मान कर चलेंगे assumption है और जो की बहुत unreal assumption है कि सारे लोग जो है इनसानों की तरह बरताब करेंगे जैसे मान लीज़ा मैंने कोई एक website बना दी मानलो youtube की नाम से website बना दी और इसमें मैंने जो delete function है video delete करने का function हो public कर दिया क्या लोग चुप बैठेंगे नहीं guys लोग चुप नहीं बैठेंगे कि सारे लोग इनसान है जानवरों की तरह कोई बरताब नहीं करेगा और सब लोग system को use करेंगे abuse कोई नहीं करेगा तो आप लोग जो है इसको ऐसा mini project लें और इसको आप लोग बाद में अभी नहीं बाद में आप लोग इसको ऐसा या फिर मतलब काफी चीज़े हो सकती है और लेकि अभी के लिए आप लोग एक simple class बनानी है और एक infinite while loop आप लोग को चलाना है main function के अंदर तो यहां पर मैं लिग देता हूँ create a main function and run an infinite while loop asking users for their input तो आप लोग चार तरह के input ले सकते हैं कि भाई लोग आप क्या करना चाते हो display करना चाते हो सारी books display करना चाते हो सारी available books land करना चाते हो book, add करना चाते हो book या फिर return करना चाते हो book तो उस तरह से आप एक अच्छी सी online library मुझे बना कर दिखाएं और आप जो अपना program है इसमें नीचे comment section में डाल दें और बिल्कुल आप लोग का काफी अच्छी practice हो जाएगी और मैं आशा करता हूँ कि आप लोग के question पसंद आया होगा तो यहाँ पर यह library काफी काम आने वाली है अगर हम लोग इसको बाद में कहीं प्लग करना चाहिए अपनी jango या फ्लास website में अगर आप लोग ने भी तक किये python programming की playlist को access नहीं है तो kindly जाएं अब कर लें access इस ना और नेवर जागर आप लोग इसको access कर लें और यह जो है recent playlist है और इसमें जो है कमेंटर आप लोग को लगता है कि आप एक या दो दिन लिंगे इसका solution submit करने में तो इस challenge को accept करें कम से कम कि हायर यह मैं कर सकता हूँ comment करें नीचे मुझे comment section में लिखें कि I accept the challenge मैं देखता हूँ कितने लोग करेंगे और मुझे पता है उन लोग का number बहुत कम होगा जो कि लिखेंगे नीचे कि I accept the challenge तो आप लोग नीचे कुछ भी लिख रहे है आप I accept the challenge लिखेंगे और आपके क्या views और इस question के बारे मुझे बता है Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time झाल